jio की सिम को bsnl में कैसे port करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास jio का सिम है और jio की सिम को आप bsnl में port करना चाह रहे हैं तो आप कैसे port करेंगे, क्या प्रोसेस है, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कैसे होगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो इसके लिए आपको बता दूं कि जब भी आप अपनी jio की सिम को bsnl में port कराने के लिए जाएंगे तो आप खुद से port नहीं कर पाएंगे। आपको bsnl में port करवाने के लिए bsnl के रिटेलर या ऐसी किसी भी दुकान या कि bsnl के शॉप में जाना होगा जहां पे sim port होता है। आपका आसपास जहां पे भी मोबाइल वगैरह की जो दुकान होती है वहां पे sim port होता है, आपको वहां पे जाना पड़ेगा। वहां पे जब जाइएगा तो आपको वहां पे अपनी jio की सिम का यूपीसी कोड आपको दिखाना होगा। आपको अपनी jio का सिम का यूपीसी कोड एक आता है, यूनिक पोर्टिंग कोड आता है, वो कोड आपको वहाँ पे दिखाना होगा अपनी jio की सिम का, और आपको अपना नंबर बताना होगा। और इसके साथ साथ जो जिसके नाम भी आपको sim port करवाना है उनका आधार कार्ड, और वो खुद वहाँ पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये तीन चीज़ आपको दिखानी पड़ेगी। अपना आधार कार्ड, आधार कार्ड के साथ में आपका अपने jio सिम का यूपीसी कोड, यूपीसी कोड निकालने की प्रोसेस अभी हम बताएंगे कि वो आप कैसे निकालेंगे, और इसके साथ आपको अपना मोबाइल नंबर आपको बताना होगा। यूपीसी कोड निकालने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपनी jio की सिम से आपको एक मैसेज करना पड़ेगा। देखिए मैं आपको मैसेज करने की प्रोसेस बता देता हूं कि आप अपना यूपीसी कोड कैसे निकालेंगे। तो इसके लिए आपको अपने jio की सिम से एक मैसेज आपको भेजना है। मैसेज में आपको लिखना है, यहाँ पे आपको कैपिटल लेटर में, कैपिटल लेटर में आपको लिखना है। देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको, PORT, इसके बाद स्पेस, ये आपको कैपिटल लेटर में बड़े अक्षरों में port आपको बड़े अक्षरों में लिखना है। इसके बाद इस तरह से आपको एक सिंगल स्पेस देना है, और इसके बाद अब आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आपको इस तरीके से आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको टाइप करना है। ये आपको मैं यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे अभी हम अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं। देखिए ये हम अपना मोबाइल नंबर टाइप कर दिए। इसी तरीके से यहाँ पे आपको अपनी jio का सिम का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे टाइप करना है। जो जो नंबर आप port करवाना चाह रहे हैं bsnl में, वही नंबर आपको यहाँ पे टाइप करना है। और इसके बाद इस मैसेज को आपको एक नौ डबल जीरो पे आपको भेज देना है। देखिए एक नौ डबल जीरो पे इस मैसेज को आपको भेज देना है। जब भी आप ये मैसेज कर रहे हैं उस टाइम पे आपकी jio के सिम में रिचार्ज होना चाहिए। अगर आपकी jio की सिम में रिचार्ज नहीं रहेगा तो आप ये मैसेज नहीं भेज पाएंगे या यूपीसी कोड आप नहीं निकाल पाएंगे। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि आपके सिम पे रिचार्ज होना होना चाहिए। और जैसे आप इस मैसेज को इस तरीके से आप भेजिएगा तो मैसेज भेजते ही आपका जो मैसेज है वो इस तरीके से यहाँ पे मैसेज चला जाएगा और कंपनी के पास रिसीव हो जाएगा। और रिसीव होने के बाद आपके फ़ोन पे एक port मैसेज के बाद भेजने के बाद आपको एक इस तरीके का देखिएगा आपको यूपीसी कोड मिलेगा। इस यूपीसी कोड को आपको bsnl के रिटेलर या जहाँ पे भी आपका bsnl का sim port होगा जिस भी दुकान में आप जाइएगा या BSNL के ऑफिस में जाइएगा तो वहाँ पे आपको ये यूपीसी कोड, आपको अपना jio का नंबर, जिसको आप सिम, जिस सिम को आप या जिस नंबर को BSNL में port करवाना चाह रहे हैं वो नंबर और आप अपना आधार कार्ड, तीनों चीज़ ले जा करके आप उनको दिखाइएगा तो आपका जो सिम है वो आपका port करके और आपको उसी नंबर का दूसरा सिम दे देंगे। तीन से चार दिन के अंदर आपका जो सिम है वो BSNL में port हो जाएगा और जैसे ही तीन से चार दिन में आपका सिम BSNL में port होगा तो आपका पुराना jio के सिम में नेटवर्क आना बंद हो जाएगा, इमरजेंसी या नो सर्विस दिखाने लगेगा। और जैसे ही नो सर्विस दिखाता है तैसे ही आप अपना नया सिम जो आपको BSNL का मिला है उस सिम को आप अपने फ़ोन पे आप डालिएगा और फ़ोन पे डालने के बाद जैसे जैसे आपका फ़ोन पे डालिएगा तो ऊपर आपका नेटवर्क दिखाने लगेगा। टेली वेरीफाई करिएगा और जैसे आप वेरिफिकेशन करिएगा तो आपकी जो सिम की सेवाएं हैं वो BSNL में चालू हो जाएंगी। आपका जो पुराना नंबर jio का था वो BSNL में चालू हो जाएगा।